दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Premature Balding के बारे में, यानी कम उम्र के अंदर बालों के झड़ने की समस्या के बारे में, गंजापन होने की समस्या के बारे में। जैसा कि हम सब जानते हैं, हर व्यक्ति कभी ना कभी बालों की समस्या से पीड़ित जरूर होता है, उसके कभी ना कभी बाल झड़ते अवश्य हैं। लेकिन चिंता का विषय तब होता है, बाल झड़ तो जाते हैं लेकिन वापस नहीं आते, व्यक्ति गंजेपन में परिवर्तित हो जाता है। जब ये गंजापन आता है तो मनुष्य के मन को बहुत दुखी करता है। दोस्तों, आज का वीडियो इसी विषय पर कि जब बाल कम उम्र में झड़ जाते हैं, कम उम्र में गंजापन आता है, तो ये क्यों आता है, इसके पीछे कौन-कौन से कारण जिम्मेदार होते हैं। तो दोस्तों, आजकल देखने में आया है कि पुरुष 20 साल में गंजे होते जा रहे हैं और महिलाएँ 30 साल में गंजी होते जा रही हैं। इस Premature Balding के कारण क्या हैं, आइए जानते हैं कि जब व्यक्ति कम उम्र में गंजापन का शिकार होता है तो ये जीन्स की वजह से होता है, ये हेरिडिटरी कारणों की वजह से होता है, ये वंशानुगत होता है कि जीन्स हमें बनाते हैं। हमारी जो संरचना होती है, हमारा बॉडी, हमारा शरीर जो ग्रहण करता है वो माता-पिता से मिले हुए गुणसूत्रों से करता है, इसी से हमारा शरीर बनता है, हमारे शरीर के सभी अंग इसी के अनुरूप बनते हैं। दोस्तों, जीन्स के अलावा भी कुछ फैक्टर्स ऐसे होते हैं जो मनुष्य के अंदर बीमारी पैदा करने के कारक बनते हैं, जिनकी वजह से मनुष्य बीमार होता है। बालों में भी जब गंजापन आता है तो हेरिडिटरी कारणों के अलावा आजकल दो बड़े फैक्टर्स देखने में नजर आ रहे हैं। पहला फैक्टर है एनवायरमेंटल फैक्टर और दूसरा फैक्टर है लाइफस्टाइल फैक्टर। जी हाँ दोस्तों, पहला factor environmental factor. Environmental factor के अंदर पोल्यूशन सबसे मेन रोल अदा करता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से, औद्योगिकरण की वजह से बहुत सारा धुआँ हमारे वातावरण में फैला होता है। प्रदूषण पैदा करने वाले व्हीकल भी बहुत ज़्यादा मात्रा में हैं। दोस्तों, इस औद्योगिकरण की वजह से और प्रदूषण पैदा करने वाले वाहनों की वजह से बहुत सारी मात्रा में हमारे एनवायरनमेंट के अंदर पोल्यूटेंट्स होते हैं, जो हमारे बालों को भी ख़राब करना शुरू कर देते हैं। हमारे बालों में इन्फेक्शन कर सकते हैं, फंगल इन्फेक्शन कर सकते हैं या अन्य किस्म के इन्फेक्शन कर सकते हैं और हमारे बाल की थिकनेस भी कम कर सकते हैं, क्यूटिकल को ख़राब कर सकते हैं, स्कैल्प के फ्लोरा को ख़राब कर सकते हैं और इस तरह से बालों को ख़राब करने में काम कर सकते हैं। दोस्तों, एनवायरमेंटल फैक्टर के अलावा हमारा लाइफस्टाइल भी हमारे बालों की समस्या बढ़ाने में काम करता है, स्पेशली pattern hair loss को भी। जी हाँ दोस्तों, लाइफस्टाइल, लाइफस्टाइल में दो बातें आती हैं। पहला, स्ट्रेस लेवल। हम सब जानते हैं आज की भागदौड़ की ज़िंदगी में हर व्यक्ति तनाव का शिकारी हो जाता है। ये तनाव जो बहुत सारी बीमारियों का कारण होता है, बालों को भी बहुत नुकसान कर सकता है, बालों को भी पतला कर सकता है, मेल pattern Baldness की स्थिति को और ज़्यादा एग्रीवेट कर सकता है। दोस्तों, तनाव जब होता है तो मनुष्य के शरीर के अंदर फ्री रेडिकल्स बनते हैं। ये फ्री रेडिकल्स ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस करते हैं और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से बाल पतले होने शुरू हो जाते हैं, बालों की थिनिंग होनी शुरू हो जाती है और मेल pattern Baldness या फीमेल pattern Baldness मनुष्य की बढ़ती चली जाती है। ये एक बहुत बड़ा कारण है कि प्री मैच्योर बाल्डिंग के केस आजकल बहुत ज़्यादा देखने में मिल रहे हैं। कम उम्र के अंदर महिलाओं और पुरुषों दोनों के अंदर बाल पतले होते जा रहे हैं। एलोपेशिया एंड्रोजेनेटिका यानी मेल और फीमेल pattern Baldness की संख्या इसी एक फैक्टर की वजह से बहुत तेज़ी से बढ़ती है। लाइफस्टाइल के अंदर ही दूसरा कारण है हमारा न्यूट्रिशन या डाइट। जो भोजन हम ग्रहण करते हैं वो निर्धारित करता है कि हम कितने स्वस्थ होंगे या कितने अस्वस्थ होंगे। यदि हम भोजन के अंदर प्रॉपर पोषण नहीं ले पा रहे, प्रॉपर प्रोटीन नहीं ले पा रहे, प्रॉपर minurals Vitamin नहीं ले पा रहे, तो हमारे शरीर के साथ साथ बाल भी खराब होना शुरू हो जाते हैं, बाल पतले होने शुरू हो जाते हैं। जब बालों को पूरी प्रोटीन की मात्रा नहीं मिलती तो बालों की कॉर्टेक्स जो बीच की लेयर होती है उसे पोषण ना मिलने की वजह से वो थिन हो जाती है। जब बालों को minurals और Vitamin नहीं मिलते तो बालों को पूरा पोषण ना मिलने की वजह से वो प्रॉपर ग्रोथ नहीं कर पाते और pattern hair loss की स्थिति को और ज़्यादा एग्रीवेट कर सकते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हमने ये जाना कि जीन्स के अलावा भी दो अन्य फैक्टर्स ऐसे हैं जिनकी वजह से बाल्डनेस बढ़ सकती है। प्री मैच्योर बाल्डिंग की स्टेट में महिला या पुरुष जा सकते हैं। ये फैक्टर हैं एनवायरमेंटल फैक्टर और लाइफस्टाइल फैक्टर। जी हाँ दोस्तों, टोटल मिलाकर तीन factor, hereditary factor, environmental factor और लाइफस्टाइल फैक्टर। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक करें, कमेंट करें। जिस विषय पर आप चाहते हैं मैं आपके लिए वीडियो बनाऊं वो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। यदि आप चाहते हैं ये वैज्ञानिक ज्ञान आपके दोस्तों तक पहुंचे तो आप इसे शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।